So everyone, this is Ankit, welcome back to our channel. Agniveer Navy SSR MR के लिए साइंस के नई सीरीज है ये। टोटल 500 क्वेश्चन है। 10 वीडियो में आपकी सीरीज कंप्लीट कर दूंगा। पहला वीडियो टोटल 50 question, language Hindi plus English और सही करने का जो टारगेट है वो 40 प्लस रहेगा। अच्छा देखिए, जो चीज़ें मैं आपको बताता जा रहा हूँ वो करते जाइएगा, 100% आपको सफलता मिलेगी। नेवी MR की जीके, मैथ और साइंस की कंप्लीट महा PDF आ चुकी है। टोटल छः सौ बावन पेज की वो PDF है, जिसका प्राइस वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ है। एक सौ निन्यानवे रुपये ले रहा हूँ, छः सौ बावन पेज तैयार किए हैं, तो आपके एग्जाम के लिए उसमें कंटेंट दिया है। सिर्फ उस PDF को पढ़ के ही आप एग्जाम निकाल सकते हो। डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिल जाएगी, भरोसा करके एक बार इस PDF को डाउनलोड कर लेना, निराश नहीं होगे। अच्छा, ये 50 जो क्वेश्चन है, इस वीडियो को देखने के बाद इसका टेस्ट भी होगा। इसका जो टेस्ट है वो टेलीग्राम पे होगा। जो भी हम YouTube पे वीडियोज़ करते हैं उसका टेलीग्राम पे रात 9 बजे टेस्ट करते हैं। तो डिस्क्रिप्शन पे आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, या फिर टेलीग्राम पे सर्च करिए at the rate Ankit Singh thirty eight, Telegram channel आ जाएगा, ज्वाइन कर लेना। रात 9 बजे वहाँ पे क्विज होगी। चलिए हम सीरीज स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है यहाँ पे, जंग रहित लोहा बनाने में प्रयुक्त होने वाली महत्वपूर्ण धातु कौन सी है? The important metal used with iron to make it rust free. Aluminium, carbon, chromium, tin. Right answer इसका ऑप्शन नंबर सी होगा, chromium is the right answer. देखिए हर क्वेश्चन, जो क्वेश्चन आपको नहीं आता आप उसको छोड़ देना, क्योंकि पॉइंट टू फाइव की निगेटिव मार्किंग रहेगी। जो आता है सिर्फ वही टिक करिए। दूसरा क्वेश्चन है, मानव हृदय में कक्षों की संख्या कितनी होती है? The number of chambers in a human heart is 4, 3, 2, 5। Right answer इसका ऑप्शन नंबर ए होगा, ह्यूमन हार्ट में टोटल 4 चैम्बर होते हैं। थर्ड नंबर क्वेश्चन देखिए, नील गाय ये निम्नलिखित किस कुल में आती है? नील गाय belongs to the following family, गाय, बकरी, भेड़, हिरण। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, right answer option number D होगा, जो नील गाय है ये आपका हिरण के कुल में आती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अगला क्वेश्चन देखिए, अल्कोहल जल मिश्रण से जल को अलग किया जा सकता है। Water can be separated from alcohol water mixture by निस्तारण द्वारा, वाष्पन द्वारा, आसवन द्वारा, ऊर्ध्वपातन द्वारा। तो फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी होगा, अल्कोहल जल मिश्रण, अ, से जल को अगर आप अलग करना चाहते हैं तो आसवन विधि के द्वारा अलग कर सकते हैं। फिफ्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किसने न्यूटन से पूर्व ही बता दिया था कि सभी वस्तुएं पृथ्वी की ओर गुरुत्वाकर्षित होती हैं? Who among the following anticipated Newton by declaring that all things gravitate to the earth? Aryabhata, Varahamihira, Budhagupta या फिर ब्रह्मगुप्त। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी होगा। न्यूटन से पहले ब्रह्मगुप्त ने बता दिया था कि सभी जो वस्तुएं हैं वे पृथ्वी की ओर गुरुत्वाकर्षित होती हैं। देखिए महा PDF देख लीजिए, नेवी MR का ये कंप्लीट महा PDF है, जिसमें आपका साइंस है, गणित है और यहाँ पे जीके है। YouTube के इतिहास में पहली बार ऐसी PDF बनी है। फुल सिलेबस आपका Chapterwise मिलेगा। और ये जो PDF है आपकी हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में है। प्राइस इसका 199।
अगर सिर्फ ये PDF आप पढ़ लेते हो तो भी आप 50 में से कम से कम 45 नंबर लेके आओगे। जनरल अवेयरनेस का पूरा सिलेबस जो ऑफिशियल दिया हुआ है, तो पूरा सिलेबस हमने Chapterwise करवाया हुआ है। ऐसा नहीं वन लाइनर्स या थ्योरी लिखी है, हमने हर चैप्टर से जो क्वेश्चंस हैं वो लिखे हैं। बेस्ट क्वेश्चन आपके किस चैप्टर से कितने लिखे हैं यहाँ पे लिखा हुआ है। साइंस भी है, हर चैप्टर से जितने क्वेश्चन हैं इंपॉर्टेंट बन सकते हैं प्रीवियस ईयर, वो सारे इसमें ऐड किए हैं। इसके अलावा मैथ के भी इंपॉर्टेंट चैप्टर से टोटल यहाँ पे 500 क्वेश्चन करवाए हैं। तो इस PDF को पढ़ लेना। अच्छा, सिलेबस आप देख रहे हो इंग्लिश में लिखा है, लेकिन जो, अ, PDF है वो आपका हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में है, किसी भी स्टेट से दिक्कत नहीं होगी। अच्छा, ये महा PDF जिन लोगों ने खरीदा है उन्होंने रिव्यू शेयर किया है, आप इस रिव्यू को पढ़ लीजिए। कुछ और रिव्यू दिखा देता हूँ। इन्होंने भी इस PDF का रिव्यू दिया है, इन्होंने भी इस PDF का रिव्यू दिया है और इन्होंने भी इस PDF को रिव्यू दिया है। अच्छा, आप में से कुछ लोगों के मन में ये भी आ रहा होगा कि हो सकता है ये फेक स्क्रीनशॉट हो, तो टेलीग्राम पे जाके चेक कर लो। अच्छा, ये जिन लोगों का स्क्रीनशॉट है नाम दिख रहा है, आप लोग कमेंट कर देना अगर आपका ये स्क्रीनशॉट रियल है तो। इसके अलावा टेलीग्राम पे 100 प्लस स्क्रीनशॉट ऐसे ही सेंड करें, जाके देख लेना। ये वीडियो आप किसी भी टाइम देख रहे हो, डिस्क्रिप्शन पे लिंक दी हुई है, उस लिंक पे क्लिक करो और आराम से PDF डाउनलोड कर लो। लिंक पे क्लिक करोगे, पेमेंट करोगे, 100% आपकी PDF डाउनलोड हो जाएगी। अगर PDF डाउनलोड नहीं हुई तो पेमेंट करने के बाद वहाँ पे आपको मेरा नंबर शो करेगा, तो नंबर पे आप व्हाट्सएप कर दीजिएगा, मैं आपको PDF दे दूंगा। ठीक है, भरोसा करके इस PDF को एक बार डाउनलोड कर लेना। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, सिक्स्थ नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? Which one of the following is not correctly matched? Anemometer वायु की चाल, अमीटर विद्युत धारा, टेकियोमीटर दाबांतर, फिर पायरोमीटर उच्च ताप। अच्छा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं क्योंकि ये टाइम टेकिंग क्वेश्चन है। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी होगा। दाबांतर जो है ये आपका टेकियोमीटर से नहीं मापा जाता, मैनोमीटर से मापा जाता है आपका दाबांतर, प्रेशर डिफरेंस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पृथ्वी का पलायन वेग escape, earth escape velocity is पंद्रह, इक्कीस दशमलव एक या फिर सात या फिर ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर पर सेकेंड। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, बस इतना याद रखो कि पृथ्वी का जो पलायन वेग होता है ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर पर सेकेंड रहता है और इससे घुमा फिरा के लैंग्वेज बदल के क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किसी द्रव के एकत्रित, किस द्रव के एकत्रित होने पर मांसपेशियां थकान का अनुभव महसूस करने लगती हैं? Accumulation of which one of the following in the muscle leads and fatigue? Lactic acid, pyruvic acid, benzoic acid या फिर uric acid. Eighth number question है, राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए होगा। लैक्टिक एसिड के एकत्रित होने से जो हमारी मांसपेशियां हैं वो थकान का अनुभव करती हैं। नाइन्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, परमाणु नाभिक के अवयव constituents of atomic nucleus are electron neutron, electron proton, electron neutron, proton neutron या फिर इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। तो आपको पता है नाभिक में एक, अ, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन रहता है और जो इलेक्ट्रॉन होता है ये आपका बाहरी कक्षा में चक्कर लगाता है। तो ऑप्शन नंबर जो सी है इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा।
टेंथ नंबर क्वेश्चन है, पौधे के कौन से भाग से हल्दी प्राप्त होती है? Turmeric is obtained from which part of the plant. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जड़, फल, पुष्प और तना। आज से चार महीने पहले ये क्वेश्चन मैं कराया था और गलती से ऑप्शन नंबर ए टिक कर दिया था। सही कर लो, पौधे के कौन से भाग से हल्दी प्राप्त होती है? तने से प्राप्त होती है, स्टेम से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, निम्न पदार्थों में से कौन सा पदार्थ खाने की वस्तुओं के परिरक्षण में प्रयोग होता है? Which one of the following substance is used in the preservation of food stuff? Citric acid, potassium chloride, sodium benzoate या फिर sodium chloride. Eleventh number question है, राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी होगा। सोडियम बेंजोइट का जो यूज़ है ये खाद्य पदार्थों के संरक्षण के लिए भी किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, मांसपेशियों को हड्डी से जोड़ने वाले ऊतक को क्या कहते हैं? The connective tissue that connects a muscle to a bone. उपास्थि कहते हैं, लिगामेंट कहते हैं, टेंडन कहते हैं, अंतराकाशी द्रव कहते हैं। ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर बताइए। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी होगा, मांसपेशियों को हड्डी से जोड़ने वाले ऊतक को टेंडन कहा जाता है। सी नंबर राइट आंसर। देखिए अगला क्वेश्चन, कौन सा विटामिन हमारे शरीर में सबसे अधिक तीव्रता से बनता है? The vitamin that is the most readily manufactured in our bodies. A, B, C, D. आसान क्वेश्चन है और राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी होगा। विटामिन डी जो है ये हमारे शरीर में सबसे अधिक तीव्र गति से बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ना चिपकने वाले खाने के बर्तनों में कौन सा लेप चढ़ा होता है? Non stick kitchen wares are coated with PVC, graphite, Teflon या फिर सिलिकॉन का। फोर्टीन्थ नंबर क्वेश्चन है सर, इसका ऑप्शन नंबर सी होगा, टेफलॉन का लेप लगा होता है। इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, हीमोग्लोबिन क्या होता है? हीमोग्लोबिन इजा, ये प्रोटीन है, कार्बोहाइड्रेट है, वसा है या फिर विटामिन है। तो फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है, हीमोग्लोबिन जो है आपका प्रोटीन है, तो ऑप्शन नंबर जो ए है इस क्वेश्चन का ये राइट आंसर हो जाएगा। और नेवी एमआर के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सिक्सटीन्थ नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी राशि सदिश नहीं है? Which one of the following is not a vector quantity? विस्थापन, वेग, बल, आयतन। सिक्सटीन्थ नंबर क्वेश्चन और राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी होगा। इनमें से जो राशि सदिश नहीं है वो है आयतन, मतलब विस्थापन, वेग और बल, ये तीनों आपकी सदिश राशियाँ हैं। अच्छा, अदिश राशियाँ और सदिश राशियाँ आपको रटी होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवनटीन नंबर, मानव रुधिर का पीएच मान, the pH of human blood is सात दशमलव दो, आठ, छः दशमलव छः या फिर चार। तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर क्या होगा? मानव रुधिर का जो पीएच वैल्यू होता है वो होता है सात दशमलव चार। तो ऑप्शन नंबर जो डी है इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर होगा। एटीन्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, फूलों के अध्ययन को कहते हैं the study of flower is known as phrenology, anthology, agrostology, palyni, palynology. तो eighteenth number question right answer इसका ऑप्शन नंबर बी होगा। फूलों का जो अध्ययन है वो एंथ्रोलॉजी के अंतर्गत करते हैं, तो ऑप्शन नंबर जो बी है एंथोलॉजी, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, टमाटर में लाल रंग का कारण, red colour in tomato is due to capsaicin, lycopene, xanthophyll या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। अच्छा, कल मैंने आपको क्वेश्चन करवाया था कि जो गाजर होता है उसका रंग ऑरेंज क्यों होता है, अगर याद है तो कमेंट बॉक्स में लिखिए। और ये याद कर लेना, टमाटर का जो रंग होता है वो लाइकोपीन के कारण लाल होता है। ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन, रासायनिक रूप से मिल्क ऑफ मैग्नीशिया क्या होता है? What is milk of magnesia chemically? Magnesium carbonate, sodium bicarbonate, calcium hydroxide या फिर मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। तो milk of magnesia, twenty number question, right answer option number D, रासायनिक रूप से मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड होता है आपका milk of magnesia. Next question देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, अपने कक्ष में एक उपग्रह पृथ्वी के चक्कर लगाता रहता है, वह ऐसा निम्न में से किस कारण से करता है? Satellite is kept moving in its orbit around the earth, it is due to अपकेंद्रीय बल, केंद्राभिमुखी बल, गुरुत्वाकर्षण बल या फिर कोई अन्य बल के कारण। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी होगा। सैटेलाइट जो होता है आपका सेंट्रीपिटल फोर्स, केंद्राभिमुखी बल के कारण चक्कर लगाता रहता है। ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से सबसे मीठी शर्करा कौन सी है? Which one of the following are the sweetest sugar? Sucrose, glucose, fructose या फिर माल्टोज। ट्वेंटी टू का right answer option number C होगा। इनमें से जो सबसे मीठी शर्करा होती है वो फ्रक्टोज होती है, तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का right answer. Twenty three number question है, पेनिसिलिन ये किससे प्राप्त किया जाता है? पेनिसिलिन is obtained from खमीर, शैवाल, फफूंदी या फिर लाइकेन। तो ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, पेनिसिलिन जो है ये आपका फंगस, फफूंदी से प्राप्त किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा चुका है। किसी लिफ्ट में बैठे हुए व्यक्ति का अपना भार कब अध-, अधिक मालूम पड़ेगा? If a person sitting in a lift when he feels that his weight gets increase. जब लिफ्ट जो है त्वरित रूप से ऊपर जा रही हो, नीचे आ रही हो, समान वेग से ऊपर जा रही हो या फिर नीचे आ रही हो। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए होगा। जब जो लिफ्ट है वो त्वरित गति से ऊपर जाएगी तब अगर आप उस लिफ्ट में बैठे हो तो आपका जो भार है वो अधिक मालूम पड़ेगा। ट्वेंटी फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? Which one of the following pairs is not correctly matched. ऐसे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और एग्जाम में आते हैं क्योंकि ये क्वेश्चन टाइम लेते हैं। एस्कॉर्बिक अम्ल, नींबू, माल्टोज माल्ट, एसिटिक अम्ल दही। देखिए सी नंबर जो क्वेश्चन है वो गलत है, क्योंकि दही में आपका एसिटिक अम्ल नहीं होता है, दही में आपका होता है लैक्टिक अम्ल, लैक्टिक एसिड। सी नंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। सिक्सटीन्थ नंबर क्वेश्चन है, हवाओं की ऊर्जा होती है, the energy of wind is, केवल स्थितिज, केवल गतिज, वैद्युत या फिर स्थितिज और गतिज दोनों। तो ट्वेंटी सिक्स का right answer option number B होगा। हवाओं की जो ऊर्जा होती है वो केवल गतिज होती है, ओनली काइनेटिक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फेदोमीटर का उपयोग किसे नापने के लिए किया जाता है? Fathometer is use to measure भूकंप, वर्षा, समुद्र की गहराई, ध्वनि की तीव्रता। तो फीडोमीटर का जो फेदोमीटर का यूज़ है वो करते हैं समुद्र की गहराई को मापने के लिए, और एग्जाम में पहले भी पूछे जा चुके हैं, तो इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। ट्वेंटी एट्थ नंबर क्वेश्चन है, लोलक की कलावधि, time period of a pendulum, ये द्रव्यमान पे निर्भर करती है, लंबाई पे, समय पे या फिर तापमान पर। तो देखिए ट्वेंटी एट का राइट आंसर टिक करिए, राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी होगा। लोलक की जो कलावधि है वो लंबाई के ऊपर निर्भर करती है। लोलक की कलावधि टी बराबर two pi under root L upon G होता है। ये कांस्टेंट है, ये 9.8 हो गया, तो बचा क्या एल, तो टी बराबर टी डायरेक्ट प्रोपोर्शनल टू क्या निकल के आता है एल। तो यहाँ पे अगर एल में कोई भी चेंजेस आप करोगे तो टी में भी परिवर्तित होगा, राइट। तो ऑप्शन नंबर जो बी है लंबाई के ऊपर निर्भर करता है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रक्त के थक्के जमने का कारण, it cause clotting of blood, thrombin के कारण, हीमोग्लोबिन, पेक्टिन या फिर ऊपर के सभी। तो रक्त का जो थक्का है वो किसके कारण से जमता है? राइट आंसर आपको बताना है, ऑप्शन नंबर ए होगा, थ्रोम्बिन के कारण जो रक्त का थक्का है वो जमता है। अगला देखिए, जिस तत्व के परमाणु में दो प्रोटॉन, दो न्यूट्रॉन और दो इलेक्ट्रॉन हो, उस तत्व की द्रव्यमान संख्या कितनी होगी? Which is the mass number of an element, the atom which contains two proton, two neutron and two electron. पता है आपको द्रव्यमान संख्या बराबर क्या होता है? न्यूट्रॉन प्लस प्रोटॉन। तो न्यूट्रॉन दो हैं और प्रोटॉन भी दो हैं, तो कितना आ जाएगा? चार। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी रहेगा, चार। अगला क्वेश्चन देखिए, जंग लगने पर लोहे का भार, in the case of rusting the weight of iron, बढ़ता है, घटता है, वही रहता है या फिर अनिश्चित। तो देखिए थर्टी वन नंबर क्वेश्चन है, जंग लगने पर जो लोहे का भार होता है वो बढ़ जाता है, घटता नहीं है। तो ऑप्शन नंबर जो ए है इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मोमबत्ती का जलन, combustion of a candle is an, ये आपकी कैसी अभिक्रिया है? प्रकाश रासायनिक, भौतिक परिवर्तन है, ऊष्मा शोषी या फिर ऊष्मा क्षेपी। तो देखिए मोमबत्ती का जो जलना है ये आपकी एक प्रकार की ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए थर्टी थ्री, मीबोमियन ग्रंथि ये किससे स्थित हो, किसमें स्थित होती है? मीबोमियन ग्लैंड is located, आँख में, कान में, नाक में या फिर त्वचा में। तो देखिए मीबोमियन नाम की एक ग्रंथि है जो कि आपके आँख में उपस्थित होती है, तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा।
थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन बताइए, पांच जगत वर्गीकरण ये किसने किया था? Five kingdom classification was given by Whittaker ने, हैकेल ने, लीनियस ने, कोपलैंड ने। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है और राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए होगा। पांच जगत जो वर्गीकरण है ये विटेकर ने किया था। थर्टी फिफ्थ नंबर क्वेश्चन, रासायनिक दृष्टि दृष्टि से सूर्य केमिकली वर्मिलियन is. देखिए जो सूर्य जो सिंदूर है ये इसका रासायनिक नाम पूछा गया, पोटेशियम नाइट्राइट या फिर मर्क्यूरिक सल्फाइड या फिर सोडियम क्लोराइड। तो देखिए रासायनिक रूप से जो सिंदूर होता है, राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी होगा, उसको कहते हैं, इसका जो रासायनिक नाम है mercuric sulphide. Next question, question number thirty six, homeopathic के संस्थापक कौन है? Founder of homeopathic is Samuel Hahnemann, Hippocrates, Charak या फिर सुश्रुत। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए होगा। होम्योपैथिक के जो संस्थापक हैं वो हैं सैमुअल हाहेमैन। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण गिरगिट रंग बदलता है? The colour change in the chameleon is due to the presence of haemoglobin या फिर फोटोनिक क्रिस्टल, क्लोरोफिल के कारण, वात रंध्र के कारण। तो देखिए गिरगिट जो है वो रंग बदलता है फोटोनिक क्रिस्टल की उपस्थिति के कारण। तो ऑप्शन नंबर जो बी है इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, सूर्य की किरणों में कौन सा विटामिन प्राप्त होता है? The vitamin available from the sun rays is A B C D. तो ऊपर एक क्वेश्चन था कि सबसे जल्दी हमारा शरीर कौन सा विटामिन बनाता है, तो विटामिन डी। तो सूर्य की किरणों में कौन सा विटामिन होता है, इसका भी राइट आंसर विटामिन डी। अगला क्वेश्चन देखिए, वर्णांधता वाले आदमी को लाल रंग दिखाई देगा। To the person with the colour blindness red colour will appear. पीला, हरा, नीला, बैंगनी। वर्णांधता वाले आदमी को जो लाल करा है कलर है वो आपका हरा दिखाई देगा। बी नंबर राइट आंसर होगा। फोर्टी नंबर क्वेश्चन है, हमारे शरीर का जो अधिकतम भाग भार है वो बना है। Weight of our body is mostly made of अस्थियों का, शारीरिक अंगों का, त्वचा व अंगों का या फिर जल का। तो बड़ा आसान क्वेश्चन है, हमारे शरीर का जो अधिकतम भार बना है वो आपका जल का है। डी नंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा और ये एग्जाम में पहले भी पूछे जा चुके हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, एंथोफोबिया निम्न का डर है। Anthophobia is fear of the following, अधिकारी का, अग्नि का, पुष्प का या फिर कुत्तों का। तो देखिए एंथोफोबिया जो है ये आपका एक प्रकार का पुष्प का डर है। अगर किसी को फूलों से डर लगता है तो उसको एंथोफोबिया इस डर को कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, संयुक्त राष्ट्र ने वर्ष 2011 को किस विज्ञान हेतु नामो, नामो, नामोदिष्ट किया है? From which branch of science UN has UN has designated the year of दो हज़ार एलेवन, दो, टू थाउजेंड एलेवन। अंतर्राष्ट्रीय रसायन विज्ञान वर्ष, अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय वर्ष, अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता वर्ष, अंतर्राष्ट्रीय भौतिक वर्ष। तो संयुक्त राष्ट्र ने वर्ष 2011 को अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान रसायन विज्ञान वर्ष के रूप में नामोदिष्ट किया है? तो ऑप्शन नंबर जो ए है इस क्वेश्चन को का वो राइट आंसर होगा। 43 नंबर क्वेश्चन है, वायु की गति निम्नलिखित में से किसके द्वारा नापी जाती है? The velocity of wind is measured by barometer, anemometer, hydrometer, wind vane. तो एनीमोमीटर से हम मापते हैं वायु की गति, तो ऑप्शन नंबर जो बी है इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मलेरिया से प्रभावित होने वाला अंग, the organ affected by malaria is हृदय, फेफड़े, किडनी, प्लीहा। 44 का राइट आंसर बताइए। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी होगा। मलेरिया से प्रभावित होने वाला जो अंग है वो है आपका प्लीहा, स्प्लीन। डी नंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कृत्रिम वर्षा हेतु प्रयुक्त पदार्थ है, the substance used for artificial rain is silver bromide, ammonium nitrate, silver iodide, उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी फिफ्थ का आंसर बताइए। Right answer option number C होगा। कृत्रिम वर्षा हेतु प्रयुक्त जो पदार्थ है वो है आपका सिल्वर आयोडाइड। अगला क्वेश्चन देखिए, एक गिलास पानी से पानी पीने से कितनी कैलोरी मिलती है? How much calorie are gained by drinking a glass of water? Zero, पंद्रह, पच्चीस, तीस। देखिए एक गिलास पानी पीने से एक भी कैलोरी नहीं मिलती है, तो ऑप्शन नंबर जो ए है इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, मूत्रालयों के पास प्राय नाक में चुभने वाली गंध का कारण क्या होता है? A pungent smell often present near the urinals is due to, ये सल्फर ऑक्साइड के, डाइऑक्साइड के कारण, क्लोरीन के कारण, अमोनिया के कारण, यूरिया के कारण। तो ये होता है आपका यूरिया के कारण, सॉरी अमोनिया के कारण। तो ऑप्शन नंबर जो सी है इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 48 है, मच्छर भगाने वाली दवाओं में सक्रिय रसायन है, an active chemical to remove mosquitoes, allethrin, atropine, two isopropoxyphenol, benzene hexachlorine. Right answer 48 का ऑप्शन नंबर ए होगा। मच्छर भगाने वाली दवाओं में जो केमिकल होता है उसका नाम है allethrin, allethrin, A number right answer. 49 number, gasohol is, gasohol क्या है? एथिल अल्कोहल प्लस पेट्रोल, प्राकृतिक gas plus ethyl alcohol, alcohol में विलयित कोई गैस या फिर अल्कोहल प्लस मिट्टी का तेल। तो देखिए गैसोहोल जो है राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए होगा, ये आपका एथिल अल्कोहल प्लस पेट्रोल है। क्वेश्चन नंबर 50 है, नींबू में मुख्यतः कौन सा अम्ल होता है? Which acid is in lemon? Right answer option देखिए पहले एसिटिक अम्ल, साइट्रिक अम्ल, नाइट्रिक अम्ल, उपरोक्त सभी। लास्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिए, नींबू में जो मुख्यतः अम्ल पाया जाता है उसका नाम है साइट्रिक अम्ल। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। ये थे आज के इस वीडियो के 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। 0.25 की निगेटिव मार्किंग के साथ ये बताइए कि आपका 50 में से क्या स्कोर रहा। गलत मत बताया करिए, जो आए वही बताइए।
अच्छा, हमारा टारगेट यही रहता है कि आपको कम से कम समय में 50 क्वेश्चन कराएं। अगर किसी बड़े चैनल पे जाओगे जहाँ पे मैराथन कराई जाती तो यही 50 क्वेश्चन आपको लगभग 2 से 3 घंटे में करवाए जाते हैं। हमने आपको लगभग 20-25 मिनट में ये क्वेश्चन आपको करवा दिए है ना। तो कैसी लगी वीडियो कमेंट करके बताया करिए। और इसके अलावा नेवी MR की महा PDF सभी लोग डाउनलोड कर लेना। सिर्फ वो एक PDF है जो आपको सिलेक्शन दिलाएगी। अगर आप फेल हो जाओगे तो नेक्स्ट इनटेक में आप उस PDF को डाउनलोड करोगे, उससे बेटर है आप अभी डाउनलोड कर लो। नंबर दे रहा हूँ डायरेक्ट मैं अपना 9559251198। यही नंबर व्हाट्सएप पे भी है, यही नंबर गूगल पे, फ़ोन पे, हर जगह है। दो दो नंबर नहीं है, सिर्फ इस नंबर पे ही आपको पेमेंट करना है। और पेमेंट करके व्हाट्सएप पे आपको स्क्रीनशॉट भेज देना है। स्क्रीनशॉट भेजेंगे PDF आपको 110% PDF मिलेगा। तो लिंक डिस्क्रिप्शन पे उसके थ्रू भी डाउनलोड कर सकते हो, वहाँ से आप PDF डाउनलोड कर सकते हो, या फिर इस नंबर से आप PDF डाउनलोड कर सकते हो। PDF का जो प्राइस है 199 फिक्स है, इससे कम नहीं होगा, क्योंकि उसमें हमने 650 52 पेज का जो कंटेंट है वो तैयार किया आपके लिए। बाकी और कोई क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में पूछना। कल से एक और नई सीरीज स्टार्ट होगी फिजिक्स की, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। बाय।